इतिहास विशाय में रूच रखने वाले अधिकांस जिग्यासू यह संका प्रकट करते हैं कि इतिहास विशाय एक उबाउ और रटने वाला विशाय है वे बार बार शिकायत करते हैं कि इतिहास में घटना उनको उनके वर्स उनकी तिथिया आधिको रटना पड़ता है और उन्हें कैसे याद रखें यह एक बड़ी समस्या है मेरे कई विद्यार्थी बार बार पूछते हैं कि हम इतिहास में वर्स और तिथियों को कैसे याद रखें मैं आज इस विन्दु पर प्रकास डालना चाहूँगा कि इतिहास विशाय में घटना उनकी तिथि और वर्स को याद रखना उतना महत्वपूर नहीं है जितना कि उन घटनाओं के महत्व को समझना अगर हम किसी घटना का अधियन करते हैं और उस एतिहासिक घटना के महत्व को भली भात समझते हैं तो मैं समझता हूँ कि हमें स्वतव ही उस घटना का वर्स याद हो जाएगा जब हम उसके महत्व को समझ जाएंगे तो फिर हमें अलग से उसे रटने की आवसिप्ता नहीं पड़ेगी मैं एक छोटा सा उधारन देकर समझाना चाहता हूँ जब हम किसी विशाय किसी वस्तु आजिसे अपना एटेच्मेंट कर लेते हैं कोई वस्तु कोई विशाय कोई मेत्र कोई व्यक्ति जब हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है तो फिर उसके बारे में हमें समझने जानने या उसकी रुचियों को परखने उसकी पसंद ना पसंद को समझने में हमें कोई कर्टनाई नहीं होती है मैं पहले वी अपने विद्यार्थियों को बार बार ये तथ्य समझा चुका हूँ कि अगर हमें किसी व्यक्ति में किसी वस्तु में रुचि है तो फिर उसके बारे में हम सोतो ही जान लेते हैं और जो जानकारी हम ताप्त करते हैं उसके हमें याद रखने के लिए अलग से प्रियास नहीं करना पड़ता है मैं बहुत बार कहता हूँ कि यदि कोई व्यक्ति आपको बहुत प्रिय है तो आप उस अपने प्रिय व्यक्ति के बारे में बहुत सारी जानकारी ऐसे जुटा लेते हैं और वो वे जानकारिया आपको ऐसे याद हो जाती हैं कि आपको अलग से कभी भी अपने मस्तिश्क पर जोड़ देना नहीं पड़ता है क्या आपने कभी सोचा है कि जो आपका प्रिय मीत्र प्रिय सहेली है उसकी बारे में उसकी आदतें, उसकी रुचियां, उसकी पसंद नापसंद, उसके घर, परिवार आदिके बारे में आप भूट सारी जानकारिया जानते हैं और आपने कभी इस बात पे गौर किया है कि आपने कभी भी उसके बारे में इन जानकारियों को याद करने का प्रयास नहीं किया है ये स्वतो ही आपको याद हो गई है क्यों? क्योंकि आपकी उस व्यक्ति में अपने मित्र में अपने सहीली में रुची है और जहां रुची है जहां आकरसन है वहां फिर दिमाग पर अत्रिक्त जोड़ देने की आउस्ष्टा ही नहीं पड़ती है इसी तरह इतिहास विशाई से यदि हम अपना अटेच्मेंट कर लें अपनी रुची उसमें उत्पन कर लें तो सुतवाई हमें एतिहासी गट्टाओं की जानकारियां उनका महत्व याद रह जाएगा एक साहिर ने खूब का है कि सौक ए दीदार है तो नजर पैदा कर अर्थात यदि देखनी का सौक है तो नजर तो पैदा करने ही पड़ेगी इसलिए यदि इत्यास विशाई में रुची है तो उसमें यदि इत्यास विशाई का अधियन करना है तो उसमें रुची पैदा करने ही परेगी और जहां आपकी रुची पैदा हो गई तो निश्चित है कि आपको इत्यास विशाई में आनने लगेगा आप उन इतियासी घट्णाओं के महत्व को समझने लगेंगे और स्वतो ही आपको याद होने लगेंगे फिर भी एक वेज्ञानिक दिश्टीकों से मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहाँगा कि किस तरह हम इतियासी घट्णाओं को इत्यास के मेत्वपूं संद्रवों को याद रख सकते हैं इसके लिए उदारनार्थ अगर हम भारतिय इत्यास की बात करते हैं तो हमें सरुपर्थम भारतिय इत्यास के कालक्रम को समझना पड़ेगा और इसके लिए हम सबसे पहले ये समझना चाहेंगे कि भारत के इत्यास को सामने तया हम तीन भागों में बांडते हैं और इस तरह हम तीनों काल खण्णों को सबसे पहले समझदे का प्रयास करें जैसे भारत के तयास का जो काल विवाजन है उसमें पहला भाग है प्राचीन भारत का इत्यास जो सामने कया प्रारम्ब से 1260 तक हम उसका अध्यन करते हैं यह हो गया हमारा प्राचीन भारत प्रारम्ब means प्रारम्ब का अर्थ है मानव की उत्पति से और 1260 श्वी तक इसको मान सकते हैं जांसे गुलाम बंच या जो हम मामलुक बंच कहते हैं उसका उदय हुआ तो इस तरह हो गया प्राजीन भारत का इत्यास प्रारम से 1206 इस्वितक अब दूसरा खंडात है मद्यकालीन भारत का इत्यास 1206 इस्विसे 707 इस्वितक 1206 में कुदुबदीन एवक ने दिल्ली सलत्रत की इस्तापना की थी अर्थात मामलुक बंस या जिसे हम गुला मंस कहते हैं उसकी इस्तापना की थी और 707 पर मद्यकाल का अंत मना जाता है जहां जिस वर्ष औरंग जेव की मिर्थी हुई थी तो इस तरह मद्यकालेन भारत का अउडिया 1206 इस्वी से 707 इस्वी तक तीसरा काल घंडाता है आधरिक भारत का इधियास और जेव की मिर्थी पर मद्यकाल का अंत मना जाता है और वहां से अर्थात 707 इस्वी से और 1950 इस्वी तक या 1947 इस्वी तक हम आधरिक भारत का इधियास का अधियन करते हैं इस तरह हमने क्या कर दिया भारत इतियास को तीन काल घंडों में विवाजित कर दिया अब हमने जब ये तीन काल खंडों में भायत कर दिया तो अब हम इत्यास के अलग अलग काल खंड पर आईएंगे और उसको समझने का प्यास करेंगे अब हम ये लेंगे कि प्राचीन भारत के त्यास के अंतरगत महत्वपूर्ण सीर्शक या महत्वपूर्ण घटा ये महत्वपूर्ण जो विंदु हैं वो क्या है जैसे जब हम प्राचीन भारत के अध्यास का अध्यास का अध्यान करते हैं तो हम सरुपर्थम मानव की उत्पद्ध का अध्यान करते हैं और यह अध्यान प्रारंब होता है पासानकाल से हम पासानकाल का अध्यन करते हैं और वो अभी तीन भागों में पूर पासानकाल, मद्य पासानकाल और नो पासानकाल फिर हम अध्यन करते हैं कि किस तरह पत्थर के ओजारों का प्रयोग करते करते मनुश्य ने धिरे धिरे ताम एकी खोच कर ली थी और फिर हम पासान के जो ओजार थे उस काल से पासान काल से आगे बढ़ते हुए तामर पासान काल पर पहुझते हैं और इस तरह तामर पासान काल का अध्यान करते हैं तामे का जो उभियोग था क्योंकि तामा अध्यात्र लचिला होता है इसलिए मनुशनी जब घोज गी तो तामे में कांसा मिला करके कांसा बनाए जाने लगा फिर कांसे यूग का उदाई हुआ और हम कांसे यूग के अंतरगत हरपा सब्यता का अध्यन करते हैं उसके बाद वैदिक काल फिर सोला माजिन पर फिर मौर्यकाल और इस तरह क्रमिक रूप से बढ़ते बढ़ते हम मौर्यकाल के पस्चाथ सक्ख कुसान भून आधिका अध्यन करते हुए गुप्धकाल पर आते हैं गुप्धकाल के पस्चाथ हर्सवर्धन हर्सवर्धन की मिल्च के पस्चाथ भारत का पुनौँ छोटे छोडे राजयोमी विभाजन राजपूत यूग और राजपूत यूग के अंत के बाद बारसो छेश्वी में सलतनत काल का प्रहरभ्ण इस तरह हम कुछ महत्वपून जो बड़ी घटाएं हैं बड़े जो यूग हैं बड़े काल खंड हैं उनको समझने का प्रयास करते हैं अब हम प्राचीन काल के बारे में अगर और अंदर गुसें तो फिर हम क्रमिक रूप से प्रतेख बिन्द को समझने का प्रयास करेंगे जैसे पासानकाल तामर पासानकाल हड़ापास ब्यता वैदिक यूग महाजनपद यूग मौर्य यूग सक कुसान हून गुप्त हरसव होती हो अब हम जब इनके अंदर जाएंगे तो इनके अंदर महत्वपूर्ण बिन्दों को समझने का प्रयास करेंगे इस तरह जब हम समझने का प्रयास करेंगे तो निश्यत यह हमें अलग-अलग काल घंणों की विश्थित जानकारी प्राप्थ होगी और फिर हमें उन्हें समझने में कोई खट्णाई नहीं होगी एक उदान्त के द्वारा मैं समयाना चाहता हूँ माना हम मौरेकाल के बारे में जो मैत्वपूर्ण घट्णाई हैं उनको समझना चाहते हैं तो हमें मौरेकाल के बारे में जब हम अध्यन करेंगे तो हमें याग ज्याद होगा कि किस तरह कि अपने आप इप यहम जब मौरेकाल को समझेगे कैसे मौरेवंस की स्थापना की कि फिर किस्तर बिंदुसार उसके बार ग्निया पर बैथप त्धिर किस्तर असोख ने कलिंग का युद्ध लड़ा फिर किस तरह असोग का युद्धों से मुहभंग हुआ और किस तरह उसने बहुत धर्म के प्रति रुचिक उसमें जागिर्त हुई और वो बहुत धर्म उसने स्विकार कर लिया तो मैं समझता हूँ जब इस तरह आप अध्यन करेंगे तो आ अपने आप मयत पूर्ण घटाएं समझ में आने लिखेंगे अभी जैसे 326 इस्विपूरम सिकंद्र के आक्रमन को समझते हैं तो नंद सामर्जे के अंतरगत जब हम अध्यन करेंगे तो हम ये भी अध्यन करेंगे किस तरह भारत पर इरानी और युनानी आक्रमन हुआ था तो इरानी और युनानी जो आक्रमन हुए जब हम इरानी आक्रमन और युनानी आक्रमन का अध्यन करेंगे तो निस्दिती हम समझ जाएंगे कि सिकंद्र का आक्रमन का गवा था क्योंकि इन बिन्दों के जब हम इरानी आक्रमन और युनानी आक्रमन को समझेंगे तो उनक एक याद रखने का वेग्यानिक तरीका भी है और निशित ही हम एत्यासिक गटाओं को याद रख पाएंगे और उनका मैं तो भी समझेंगे फिर मैं अगले बिंदु में इस बारे में और जानकारी दूँगा और विश्तितु उपसिर को समझाने का प्रयास करूँगा अभी इस तरह अगर आप अध्यान करने का प्रयास करेंगे तो मैं समझता हूँ निशित ही आप एत्यासिक गटाओं को याद रख पाएंगे और उन्हें समझ पाएंगे